Hello my dear students, welcome to DevStudyCircle. Today my topic is chemiosmotic hypothesis, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके NEET एग्जामिनेशन में और इसको समझना बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। तो केमी ऑस्मोटिक, तो हम जानते हैं केमी मतलब कि केमिकल है, it means a chemical. Osmotic मतलब कि कोई ऑस्मोटिक यानी ऑस्मोसिस को यहाँ फॉलो हो रहा है, मतलब हायर कंसंट्रेशन टू लोअर की तरफ, हायर टू लोअर जो फॉलो होगा उसे बोलेंगे ऑस्मोटिक। केमी किसी केमिकल का। हाइपोथेसिस जो दी है किसने, this theory given by Peter Michel. ये पीटर मिशेल ने ये थ्योरी दी है आपकी chemiosmotic hypothesis. और हमें ये क्या बताती है कि एटीपी जनरेशन कैसे हो रहा है, जो एक प्रोटॉन ग्रेडियंट के फॉर्मेशन की वजह से होता है, जिसमें हम फोटोफॉस्फोराइलेशन से एटीपी हम देखते हैं कैसे बनता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता होना चाहिए कि जो यहाँ पे आपके सामने जो डायग्राम है, आउटलाइन है, उसमें this is the thylakoid membrane, और एक हमने थाइलेकॉइड लिया है, और उस थाइलेकॉइड हम जानते हैं तो थाइलेकॉइड कहाँ होते हैं, तो हमको पता है थाइलेकॉइड किसमें होते हैं, इन द Chloroplast. तो हमने Chloroplast लिया हुआ है, और Chloroplast का जो पोर्शन है जिसको हम बोलते हैं Chloroplast के अंदर छोटे छोटे क्या होते हैं, स्ट्रोमा के अंदर हम देखते हैं कि स्ट्रोमा के अंदर आपने देखे हैं कुछ coin like stack like form में क्या पड़े रहते हैं, थाइलेकॉइड्स। उन्हीं थाइलेकॉइड्स को हमने यहां पर लिया है। तो ये Chloroplast है, उस Chloroplast के अंदर हमने थाइलेकॉइड है, उस थाइलेकॉइड को हमने यहाँ ब्रॉड व्यू किया है और जिससे आपको अच्छे से समझ में आ सके। जिसमें आप देख रहे हैं this is the thylakoid membrane, ये पूरी थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन है, बाहर की तरफ स्ट्रोमा है, इधर भी स्ट्रोमा है, आप देख रहे हैं इधर भी स्ट्रोमा है। तो हम देख रहे हैं कि दोनों साइड में स्ट्रोमा है, और यहां पर आप सबसे पहले देखेंगे सनलाइट, तो हम देखते हैं कि सनलाइट यहां पर ट्रैप होगी। तो पहली बात कि सबसे पहले chemiosmotic hypothesis में जो प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप क्यों होता है, वो कहां होता है, इनसाइड द ल्यूमन। कहां होता है, यानी थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन के जो ल्यूमन है उसके अंदर एक प्रोटॉन का फॉर्मेशन होना है, और प्रोटॉन का फॉर्मेशन होगा तो किस तरीके से होगा, प्रोटॉन यहां पर सबसे ज्यादा ग्रेडियंट डेवलप करेंगे और कंसंट्रेशन में ज्यादा होंगे, वो किसकी वजह से होंगे, तीन चीजों की वजह से। किसकी वजह से, थ्री। थ्री इफेक्ट यहां पर है। First is photolysis of water, फोटोलिसिस ऑफ वाटर की हम लोग बात कर रहे हैं, तो हम जानते हैं जैसे ही सनलाइट पड़ता है Chloroplast पर, और Chloroplast के अंदर जो पी एस सेकेंड होता है that is P six eighty, यानी कि पी सिक्स एट्टी की जैसे ही इसको वेवलेंथ मिल जाती है, यानी पी सिक्स एट्टी की वेवलेंथ जैसे ही इनको मिल जाती है, तो वैसे ही ये आप देखते हैं यहां पर क्या होता है, वाटर की फोटो स्प्लिटिंग होती है, लाइट के प्रेजेंस में टूट जाता है, और ये किस में टूटता है, O two plus four protons. तो आपने देखा कि ये वाटर स्प्लिट हो गया है, और इसके स्प्लिटिंग, वाटर स्प्लिटिंग सेंटर कौन है, photo splitting centre, that is manganese और क्लोराइड आयंस यहाँ पे होते हैं जो स्प्लिटिंग सेंटर में पार्टिसिपेट करते हैं। उसके बाद आप देखते हो सिक्स एट्टी से ये अभी ग्राउंड स्टेट पे था, फिर ये इलेक्ट्रॉन यहां पर आप जान रहे हो electrons due to the photons ये हाई एनर्जी स्टेट में आ जाता है पी एस सेकेंड, और वैसे ही ये आगे आप देख रहे हो रिडॉक्स पोटेंशियल के अकॉर्डिंग ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है किसको, फियोफाइटिन को। Pheophytin is the first electron acceptor जो हमने देखा था, जो लाइट रिएक्शन में फर्स्ट, अ, आपका इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है, फियोफाइटिन। Then ये इलेक्ट्रॉन कहां जाते हैं, प्लास्टोक्विनोन की तरफ। प्लास्टोक्विनोन इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट कैरियर भी है और इसके साथ में ये क्या है, प्रोटॉन एक्सेप्टर भी है। तो आप देख रहे हो स्ट्रोमा साइड से, स्ट्रोमा साइड से प्रोटॉन्स को किसने लिया, प्लास्टोक्विनोन ने। यानी plastoquinone receives the protons and change into the PQH2। इसने किसमें चेंज कर दिया, प्लास्टोहाइड्रोक्विनोन में। किसमें चेंज किया, प्लास्टोहाइड्रोक्विनोन। और जिसकी वजह से बाद में हमने देखा कि पीक्यू जो है यहां पर रिड्यूस हुई और उसने PQH2 में कन्वर्जन हुआ। बाद में इस इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर PQH2 ने जब किया आगे, तो इसने अपने हाइड्रोजन आयंस और प्रोटॉन्स को कहां ट्रांसफर कर दिया, इन the lumen. तो यहां पर ल्यूमन में प्रोटॉन्स को ट्रांसफर कर दिया किसने, PQH2 ने। तो यहां पर फिर प्लास्टोक्विनोन इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट कर देता है किसको, साइटोक्रोम बी एंड एफ को और बी सिक्स एफ को। After that electrons are transported to the plastocyanin, जो दोनों फोटो सिस्टम को जोड़ने का काम करता है, एक्ट एज एन प्लग। प्लास्टोसाइनिन के बाद में ये इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर होते हैं पी एस फर्स्ट की तरफ, जिसको वेवलेंथ हम जानते हैं कितनी होती है, 700। और जैसे ही यहां पर भी लाइट पड़ती है, आप जानते हैं जैसे ही यहां पर सनलाइट हुआ तो यहां पर भी ये इलेक्ट्रॉन्स एक्साइटेड स्टेट में इसको ला देंगे पी एस सेवन हंड्रेड को। और ये फिर जो एस्टेरिक्स से हमने शो किया गया है वो क्या शो कर रहा है, ये हाई एनर्जी लेवल पे आ चुके हैं, एक्साइटेड स्टेट में आ चुके हैं from the ground level. After that these electrons are transfer to the ferredoxin. Ferredoxin को ट्रांसफर होते हैं और फेरोडॉक्सिन से ये एनएडीपी पॉजिटिव, जो यहां पर आप देख रहे हो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होके एनएडीपीएच बन रहा है जो स्ट्रोमा साइड में चला गया है, यानी कि पीएस फर्स्ट के बाद जो भी फेरोडॉक्सिन और एनएडीपीएच हैं वो कहां बन रहे हैं, इन the stroma. कहां बनते हैं, स्ट्रोमा। और ये स्ट्रोमा में आप जानते हैं कैल्विन साइकिल में ये फिर ये यूज होते हैं। कहां यूज होते हैं, the dark reaction, जो किसे हम बोलते हैं डार्क रिएक्शन बोलते हैं, वहाँ ये यूज होते हैं। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि ये इस तरह से, तो हमने देखा फर्स्ट थिंग इज दैट कि पहली जो चीज है वो क्या है कि फोटो स्प्लिटिंग ऑफ वाटर, जिसकी वजह से प्रोटॉन्स रिलीज हो गए inside the lumen. Second thing is that plastoquinone ने हाइड्रोजन को एक्सेप्ट किया फ्रॉम द स्ट्रोमा से, और स्ट्रोमा यहाँ पर अब क्या हो गया, एल्कलाइन होता जा रहा है। स्ट्रोमा कैसा होता जा रहा है, एल्कलाइन। और आप देख रहे हो यहाँ पर जो एसिडिटी ल्यूमन के अंदर क्या होती जा रही है, एसिडिक नेचर बढ़ता जा रहा है, और एसिडिटी यहाँ पर बढ़ रही है क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो प्रोटॉन्स रिलीज हो रहे हैं। दूसरा, स्ट्रोमा को एल्कलाइन करने में पार्टिसिपेट कौन कर रहा है, तीसरा, थर्ड थिंग इज दैट कि यहाँ पर एनएडीपी ने स्ट्रोमा से क्या ले लिए, हाइड्रोजन आयन लिए। ये हाइड्रोजन आयन प्रोटॉन्स, प्रोटॉन्स लेके और प्रोटॉन लेके किसमें कन्वर्ट हो गया, एनएडीपीएच में। तो यहाँ पर इसका जो रिडक्शन हुआ वो किसकी वजह से, ये प्रोटॉन्स कहाँ से आ रहे हैं, तो वो हम देखेंगे कि प्रोटॉन्स आ रहे हैं जो आपके स्ट्रोमा से लिए जा रहे हैं, जो स्ट्रोमा के अंदर प्रोटॉन्स थे वो हम ले रहे हैं। और इसके अलावा फिर आप देखेंगे कि यहाँ पर ये सारे के सारे प्रोटॉन्स हैं, जब यहाँ पर अंदर क्या हो गया, हायर कंसंट्रेशन, तो आप देख रहे हैं हायर कंसंट्रेशन ऑफ प्रोटॉन्स की वजह से ये सारे प्रोटॉन्स, जो सारे प्रोटॉन्स हैं जो फोटो स्प्लिटिंग ऑफ वाटर से आए, प्लास्टोक्विनोन ने दिए, वो सारे के सारे प्रोटॉन्स कहाँ आ गए हैं, ये एक स्पेशल एंजाइम है जो थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन में एक इसकी यूनिट है जिसको हम बोलते हैं एफ जीरो यूनिट। और एफ जीरो यूनिट कहाँ होती है, थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन में एम्बेडेड है, जो एक प्रोटॉन चैनल की तरह काम करती है। किसकी तरह, प्रोटॉन चैनल की तरह काम करती है। ये प्रोटॉन चैनल की तरह काम करेगी। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर higher proto-, proton motive force develop हो गया है, यानी कि higher PMF proton motive force यहाँ डेवलप हो जाता है due to the higher concentration of protons, और यहाँ एसिडिटी जो है, एसिडिक, एसिडिटी बढ़ जाती है, जिससे क्या होता है, एक प्रोटॉन मोटिव फोर्स डेवलप होता है और प्रोटॉन आयन जो है वो यहाँ से proton channel F zero naught unit के होते हुए कहाँ निकलते हैं, बाहर। तो आपने देखा कि ये बाहर की तरफ निकल रहे हैं। तो आपने क्या देखा यहाँ पर कि जो भी, अ, प्रो-, प्रोटॉन मोटिव फोर्स डेवलप हुआ थाइलेकॉइड ल्यूमन के अंदर, थाइलेकॉइड ल्यूमन के अंदर जो भी प्रोटॉन मोटिव फोर्स डेवलप हुआ due to the osmotic relation और ड्यू टू द डिफ्यूजन, तो यहाँ पर हम बोलते हैं कि एफ जीरो यूनिट क्या कर रही है, यहाँ पर फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन कर रही है। क्या कर रही है, फैसिलिटेटेड, कोई स्पेशल प्रोटॉन चैनल है यहाँ पर। और आप देख रहे हो इस जो एंजाइम है जो ये काम करता है उसको हम बोलते हैं एटीपी सिंथेस। ये एटीपी सिंथेस की ये यूनिट है एफ जीरो और एफ वन। तो एफ जीरो यूनिट है वो एम्बेडेड होती है, अंदर धसी हुई होती है थाइलेकॉइड में मेम्ब्रेन के अंदर, और एफ वन यूनिट जो होती है वो कहाँ होती है, बाहर होती है। और बाहर होती है, इसमें कैटेलिटिक एफिशिएंसी होती है, जिससे ये कन्वर्ट करती है क्या, एडीपी plus inorganic phosphate change into the ATP. तो यहाँ पर हम देखते हैं क्या हो गया, फोटोफॉस्फोराइलेशन हो रहा है, जिसको हम बोलते हैं फोटोफॉस्फोराइलेशन, क्योंकि सनलाइट की प्रेजेंस में हो रहा है, तो सनलाइट की प्रेजेंस में हो रहा है तो हम लोग क्या बोलते हैं, फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो जिससे आपने देखा कि हाउ मेनी प्रोटॉन्स जो बना वन एटीपी फॉर्म कर रहे हैं, तो हमें देखने को मिलता है कि लगभग थ्री प्रोटॉन्स, थ्री प्रोटॉन्स बाहर आते हैं, तब आपका एक एटीपी यहाँ पर बन पाता है। ये जो प्रोटॉन्स हैं ये कहाँ जा सकते हैं, तो हम बोलेंगे कि ये प्रोटॉन्स सीधे सीधे कहाँ जा रहे हैं, ये एनएडीपीएच आप देख रहे हो यहाँ पर, यानी कि स्ट्रोमा के अंदर आ चुके हैं। ये क्या है, बाहर स्ट्रोमा है, आउटसाइड स्ट्रोमा, स्ट्रोमा क्या है, आउटसाइड में है। तो स्ट्रोमा में आप देख रहे हो कि ये प्रोटॉन्स हैं, ये कहाँ जा रहे हैं प्रोटॉन्स, एनएडीपीएच, जो एनएडीपी पॉजिटिव है उसे रिड्यूस करने के लिए जा रहे हैं, प्रोडक्शन के लिए जा रहे हैं, जो एनएडीपीएच बनेंगे, जो हमारी एनर्जी है, एनर्जी कैरियर्स हैं, और जिसको केल्विन साइकिल में बाद में यूज किया जाएगा इन द डार्क एक्शन। तो I hope it make a sense for you, और आपको पता चला होगा कि कैसे कैसे ये डेवलप हुआ। तो हमें पता चल गया इन ओवरव्यू, इन रिव्यू देखते हैं इसका। तो फर्स्ट क्या था, फोटो स्प्लिटिंग ऑफ वाटर, जिसकी वजह से प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप हुआ। दूसरा आप देख रहे हो प्लास्टोक्विनोन, जिसकी वजह से प्रोटॉन्स अंदर आए। और थर्ड थिंग इज दैट कि जो एनएडीपी पॉजिटिव ने जो प्रोटॉन्स लिए वो कहाँ से लिए, वो भी स्ट्रोमा से ये प्रोटॉन्स लिए हैं, जिसकी वजह से स्ट्रोमा क्या होते जा रहा है, बार बार एल्कलाइन होते जा रहा है। और ज्यादा एल्कलाइन, अगर स्ट्रोमा एल्कलाइन होगा तो फोटोसिंथेसिस भी क्या होगी, ज्यादा होगी। फोटोसिंथेसिस क्या होगी, ज्यादा होगी। तो हम बोल सकते हैं पीएच अंदर क्या था, डिक्रीज था, और आउटसाइड क्या था, पीएच, स्ट्रोमा में पीएच कैसा था, इंक्रीज था। ठीक है, तो एल्कलाइन होगा, तो जितना ज्यादा स्ट्रोमा एल्कलाइन होगा फोटोसिंथेसिस भी क्या होगी, उतनी ज्यादा होगी, उतना ज्यादा हमारा प्रोडक्ट फॉर्म होगा, कार्बोहाइड्रेट्स बनेंगे। और जो हम जानते हैं केल्विन साइकिल में जो इसके जो एनर्जी है वो यूज होने वाली है, जो एटीपी एंड एनएडीपीएच, ये सारे यूज कहाँ होंगे, in the Calvin cycle. Now I hope it make a sense and, uh, thank you.